पांसो के नौट को बारेकी से देखते हैं और इसमें छुपे हुए रहस्ये कौन से वर्ड्स कहां पर हैं और कितने छोटे हैं यह दिखाता हूँ मैं आभी आपको वीडियो में बने रहें यह देखिए कि यह देखिए इंडिया इंडिया आर बी आई पांसो कितनी बार लिखा हुआ है यह देखिए बहुत बार लिखा हुआ है यहां तक वैसे बहुत चोटा दिख रहा था लेकिन इसमें इतने सारे वर्ड्स लिखे हुए हैं कि देखिए चोटा सा दिख रहा है बिल्कुर और यहां पर भी यह देखिए पांसो लिखा हुआ है यहां पर यह देखिए और भी चेक करते हैं अभी कहां पर क्या है पांसो लिखे हुआ है कि देखिए गांदी जी के कपड़ों में कि इंडिया लिखा हुआ है इंडिया भारत लिखा हुआ है यहां पर देको दूसरी साइड बी यहां पर इंडिया भारत बोहत बार लिखा हुआ है अब ही ऐसे तो दीखी नहीं रहा है लेकिन जूम करने पर दिख जाता है हुआ है कि यह देखे हैं यहां पर भी पांट सो लिखा हुआ है और यहां पर भी कांदेजी के पास में पांट सो लिखा हुआ है अब इसको उल्टा करके देखते हैं यह देखे इसमें 500 वार भी आई 500 वार लिखा हुआ है राउंड में और करीब से देखते हैं देखो कितनी बार लिखा हुआ है अब लाल के देखते हैं लाल गिला चेक करते हैं इसमें कहां पर क्या लिखा हुआ है यह देखें यहां पर इंडिया भारत इंडिया भारत लिखा हुआ है लाल गिला में भी बहुत बार लिखा हुआ है बहुत बारत बारत लिखा है कि यह देखें यहां पर इंडिया लिखा हुआ दिखरा है आपको कि यह देखें पान सो इंडिया कितनी बार लिखा हुआ है और यहां पर भी तीन बार पान सो लिखा हुआ है कि यहां पर भी पान सो लिखा हुआ है इंडिया लिखा हुआ है यहां पर भी इंडिया लिखा हुआ है कि यहां पर भी इंडिया लिखा हुआ है कि यह देखें फ्लैक के पास में आर भी इंडिया लिखा हुआ है और यहां पर भारत भी लिखा हुआ है पान सो भी लिखा हुआ है कितनी बार पान सो पान सो इस डिजाइन में दिखे हुआ है यह देखिए कितने सारे आर भी इंडिया लिखे हुआ है फ्लैक के पास पास जितने भी डिजाइनिंग बनी पड़ी है उसमें दिखरा है साफ यह देखिए पान सो पान सो आर भी इंडिया आर भी इंडिया पान सो फ्लैक के आस पास चारो तरफ इंडिया आर भी बनी आर भी को था बनी आर भी को आर अचेर गी कितने देखिए जस थे पास पास Confever झाल झाल